तो हेलो फ्रेंड कैसे आई बच्छे होंगे तो हमेशा की तरह एक वीडियो और है गाईस तो तो बताना चाहंगा जो जो कि इसकी Android 11TL होने के कारण फिर यह FRP बाइपास नहीं होता है तो आपको जो पार्टीकुलर गाइज में बताना चाहता हूं आपको इसको FRP को क्लियर तरीके से अगर इसको आपको अच्छे तरीके से रिमूव करना है क्योंकि आगार बाइपास नहीं कर पा रहे हैं तो टाइम विस्ट ना करें यह वीडियो आपके लिए गाइस तो हम यहां पर आपको दिखा देते हैं कि इसमें फार्पी लगी हो इगने लिगे भी इसमें यह वही मॉडल है वीवो का Y12S मॉडल है भी न्यू मॉडल है और इसका टेस्पॉइंट पर मैं आपको दिखाऊंग तो फिलाल अभी आप देख सकते हैं अभी जस्ट सेकेंड अभी आपको दिखाई दी जाएगा गाइस यहां पर नेक्स कर देंगे ने वाद यहां पर देखोगे कि आपको भी स्किप का बटन यहां पर नहीं आएगा तो इसके फार्पीम करने वाले हैं बाई पास तो वीडिट में ऐसे आप बने रहे हैँ तो चली वीडियो को कंट्ड करते हैं अभी आपको त्वड़ा सा दिखा देद equation यहा । थोड़ा सा टाइम लग रहा है तो देख सकते हैं इसके कोई बीडियों कोई तो फट फट विडियो को स्टार्ट करते हैं, हम इसको करने वाले हैं, अनलॉक तूल से अनलॉक करने वाले हैं, बहुत इच्छे जो भी ऐर आएगा, जो भी एरर से भी आएगा, मैं आपको दिखाँगा, यह बैसिकली मैं दिखा रहा हूँ, यह हमारे इस्टुडेंट का है कि मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं यह हमारा लग तूल खुल गया अप सीधा वर रापको जाना है वीवो में जाना है वीवो अपना मॉडल से यह वाइबारा भी है वाइबारा जी भी आता है गाइस तो आपको हैं पर्टिकूलर गित देख सकते हैं हाँ पर मेरियर टेक और कॉलकम दोनों ही है तो जब आप सही तरीके से गाइडेंस ले लेते हैं कि जब आप इंसिटूट जोइन कर दें तब आपको पता चलाता है तो यह टेस्ट पॉइंट है यहां पर दिख सकते हैं दो टेस्ट पॉइंट है ट्विजर से आपको इन दोनों को सॉट करना है बैटरी रिमूव होनी चाहिए लगी भी रहेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है एक बार आप निकाल कर सकते हैं तो आपने मैंने टेस्ट पर आपके सामने यहां पर लाइफ करने वाले हैं तो अभी देख सकते हैं फैल का मैसे जागा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है फिर से आप क्या करिए बैटरी को रिमूव करिए और दुबारा से क्या करिए फोन को कनेट करिए जैसे का मैंने आपको टेस्ट पॉंट में द तो देखते हैं कि हमारा हटता है कि नहीं हटता है तो देख सकते हैं यहां पर कनेक्ट हो गया जो एरर आया था यहां पर नहीं आया तो एरर का मतलब यह था कि आपको दुबारा फोन को कनेक्ट करना था फिर से हमने कोई भी मॉडल चेंज नहीं किया वही मॉडल था हमने लिया और लेटेस टूल के लिए सपोर्ट के लिए बहुत ही बेस्ट है और दिख सकते हैं बहुत ही कम सेकेंड में फर्पी हो गई है अब चलिए हम फोन के स्क्रीन में चलेंगे और देखेंगे कि हमारा फर्पी रिमूव हुआ है तो अभी हम मॉडल के स्क्रीन में चलेंगे और आपको हम दिखाएंगे तो आप देख सकते हैं बहुत ही कम समय में हमारी फर्पी जो थी गाइस वह रिमूव हो चुकी है अब अपने फोन के स्क्रीन में लेकर चलेंगे और यहां पर आपको दिखाएंगे कि इसकी जो फर्पी है वह एक्चुल में रिमूव हुई की नहीं सिंपल सिंपल बहुत सोटा से स्टैप था सारा चीज है अपर हमने करके आपको दिखाया है तो चली चलते हैं मॉड़ की स्क्रीन में जैसे ही हम आ जाते हैं जैसे ही हम आ चुके हैं अब यहां पर हम देखेंगे कि यहाँ पर नेक्स करते हैं और यहाँ पर कर देंगे और फाइनल दीखेंगे कि हमारा आफार पर रिमूब हुआ की नहीं तो अभी क्योंकि आप चेकिंग इंफो और गूगल एकांट जो सेम प्रूसीजर हम आपको दिखा रहे हैं जूकि हमने सुरू में आपको दिखा हुए थे तो यहां पर थोड़ा सा लग रहा है टाइम गाइस तो यहां पर कर देना है डूंट कॉपी करने के बाद जस्ट सेक सब्सक्राइब करेंगे तो फिलाल आप यहां पर देख सकते हैं इसली तरीके से हो चुकी है जैसा कि आपको यहां पर देखने को मिल रहा है तो आई हो वीडियो काफी है आपको मैं कर लोगा जीजिए आपको मैं दिखाने के कोशिश कर रहा हूं और यह वाल लीजे आपको पास यूम्ट है तो आपको फैल हो रहा है जैसा कि मैं आपको बता दूँ तो आप यह ट्राइक कर सकते हैं तो कंवर्च लसंग मेसेई आ चुका है और देख थी हमारा बहुत इसली त्रिसकों से जॉब डर्न हो गया वीडियो कर अच्छा लगा है तो कमेंट करके जुरू बताएए थांकि सो मच मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में कि ड्रौन कर लें कि